जनता के लिए दोहरी खुशी है कि सरकार बनी है, लेकिन हेमंत भैया के बिना सब चीज़ अधूरा है। आज हमारे राज्य में एक नेता जिसने बीजेपी का हाथ नहीं थामा, वो जेल चला गया। जिस तरीके से हेमंत भैया को ईडी ने फंसा कर अंदर भेजा है, जनता उसका जवाब। जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई के भीष्म पितामह हमारे बापू को जिन्होंने मारा, वो आज हिंदुस्तान चला रहे हैं। और हिंदुस्तान को बेचने के लिए वो सरकार तक।
हुई रांची में और इस वक्त हमारे साथ बेरमो विधायक कुमार जयमंगल सिंह मौजूद हैं। आज न्याय यात्रा हुई और पिछले दिनों झारखंड में जिस तरह की राजनीतिक स्थिति देखी गई है, ये महागठबंधन में खास तौर पे congress का मनोबल बढ़ाने के लिए कितना जरूरी अहम साबित होने वाला है?
देखिए, congress का मनोबल कभी गिरा ही नहीं। congress का मनोबल बढ़ा हुआ है और बढ़ा ही रहेगा। आज दुर्भाग्य ये है कि जिन्होंने 50 साल हिंदुस्तान का झंडा नहीं फहराया अपने कार्यालय में, वो आज हिंदुस्तान की सत्ता चला रहे हैं। जिन्होंने हिंदुस्तान में एक अपना योगदान नहीं दिया आज़ादी में, जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई के भीष्म पितामह हमारे बापू को जिन्होंने मारा, वो आज हिंदुस्तान चला रहे हैं। और हिंदुस्तान को बेचने के लिए वो सरकार तत्पर है। rahul gandhi जी, इंदिरा गांधी जी के नक्शे कदम पर चलते हुए, राजीव गांधी जी के नक्शे कदम पर चलते हुए देश के हर उस कोने में जा रहे हैं जहां पे एक प्रधानमंत्री को जाना चाहिए। और जब तक सड़क पर उतरकर हिंदुस्तान का नेता हिंदुस्तान की जनता का आवाज़ नहीं सुनेगा, तब तक क्रांति नहीं आ सकती है। और आने वाले समय में 2024 में आप देखेंगे कि जहां-जहां से राहुल जी जा रहे हैं वहां पे एक जनसैलाब उनके पीछे छूट रहा है।
पिछले तीन विधानसभा चुनाव के जिस तरह से परिणाम आए, उसके बाद झारखंड congress में भी बात आई कि कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि आंतरिक कलह या पहले से तैयारियों का नहीं होना ये वजह थी और बीजेपी चुनावों को जीतने में सफल रही। ऐसे में एक धड़ा ये कह रहा है और जो आपके समर्थक भी हैं कि ऐसा लग रहा है कि rahul gandhi अकेले बीजेपी की नीतियों से लड़ रहे हैं, वो मजबूत साथ उनको नहीं मिल रहा, बाकी जगह वो जहाँ से गुजरते हैं वो उत्साह दिखता है और फिर ऐसे लगता है कि स्लो हो गई चीज़ें।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। आज हमारे राज्य में एक नेता जिसने बीजेपी का हाथ नहीं थामा, वो जेल चला गया। तो राहुल जी अकेले नहीं लड़ रहे, राहुल जी के साथ पूरा इंडिया गठबंधन लड़ रहा है। और झारखंड में ये लड़ाई आगे भी जारी रहेगी। जिस तरीके से हेमंत भैया को ईडी ने फंसा कर अंदर भेजा है, जनता उसका जवाब देगी।
आज फ्लोर टेस्ट में आप लोगों ने बहुमत भी साबित किया और rahul gandhi की न्याय यात्रा, दो बड़ी घटनाएं महागठबंधन के लिए हुई हैं। ये आगामी चुनावों के लिहाज से और अब जब सरकार मतलब कार्यशील हो गई झारखंड में, इसको कितना अहम मानते हैं?
देखिए, बहुत अहम है।
जनता के लिए दोहरी खुशी है कि सरकार बनी है, लेकिन हेमंत भैया के बिना सब चीज़ अधूरा है,
उनकी कमी खल रही है।
निश्चित तौर पर।
एक बिल्कुल आखिरी सवाल लूंगा कि उन्होंने मंच से आज कई बार जातीय जनगणना की बात कही। उन्होंने कहा कि जब तक ये नहीं होता, जब तक हम डिसाइड नहीं करते कि ओबीसी दलित कितने हैं, हम कैसे विकास के पैमाने तय करेंगे। झारखंड में, जैसे बिहार में जब महागठबंधन की सरकार थी, जातीय जनगणना हुई, उसी आधार पर आरक्षण तय हुए। क्या आपको लगता है कि झारखंड में हो जाना चाहिए था या अब संभावनाएं हैं?
झारखंड में ही नहीं, मैं समझता हूँ कि पूरे देश में होना चाहिए। जिस तरीके से हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ था तो जाति गणना के आधार पर सबको एक रिजर्वेशन कोटा दिया गया था। क्यों दिया गया था? क्योंकि जो पिछड़ा है, जो गरीब है, उसको भी आगे आने का मौका मिले। आज तो पता ही नहीं चल रहा है कि कौन समुदाय, कौन जाति, कौन व्यक्ति, किस परिवार के लोगों को क्या ज़रूरत है। जाति गणना तो होनी चाहिए। खाली अदानी और अंबानी के लिए आपकी सरकार अगर बनी है तो मैं समझता हूँ ये दुर्भाग्य है हिंदुस्तान के लिए। हमें तो जाति गणना करा कर हम लोग को जो सुविधाएं हैं, जो लोग जिससे वंचित हैं, उसके पास पहुंचाना होगा। उसके के लिए हमारे को जाति गणना कराना ही पड़ेगा किसी भी हालत में।
चलिए, शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो ये थे बेरमो विधायक कुमार कुमार जयमंगल सिंह और उन्होंने कहा कि झारखंड में ही नहीं बल्कि देश भर में जातीय जनगणना बहुत ज़रूरी है और ये ज़रूर हो जाना चाहिए। तो आज ही न्याय यात्रा rahul gandhi की अभी रांची में संपन्न हुई और आज ही जो महागठबंधन सरकार है झारखंड की, जिसमें congress, झारखंड मुक्ति मोर्चा और आरजेडी शामिल है, लेफ्ट का भी समर्थन है उस सरकार को, उन्होंने अपना सदन में बहुमत साबित कर दिया है। तो ये एक दो बड़ी राजनीतिक घटनाएं घटी हैं और ये बहुत अहम होने वाला है। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.